अपने जीवन में हमें चार प्रकार के लोग मिलते हैं। उनके प्रति हमें कैसा व्यवहार करना चाहिए जिससे कि हमारा मन संतुलित बने रहे। एक तो मिलेंगे जो अपने से उन्नत हैं, योगी जन हैं, उन्नत भक्तजन हैं, उन्नत मन वाले हैं, इनके प्रति मुदिता का भाव, चीयरफुलनेस, प्रसन्नता का भाव। दूसरे हैं अपने समकक्षी, जैसे कोई अपने मित्र हैं या और भी हैं, पशु पक्षी भी हैं, इनके प्रति मैत्री भाव, पशु पशुओं के प्रति भी और पक्षियों के प्रति भी मैत्री भाव रखना अनिवार्य है। और तीसरे हैं जो आर्थिक दृष्टि से, शारीरिक दृष्टि से दुखी हैं, कमज़ोर हैं, कठिनाइयों से जूझ रहे हैं, इनके प्रति करुणा का भाव, घृणा का भाव नहीं रखना है, अर्थात कॉम्पैशन। और चौथे हैं जो हमारे प्रति शत्रुवत भाव रखते हैं, क्रूरता का भाव रखते हैं, नीचा दिखाने का भाव रखते हैं, इनके प्रति उपेक्षा का भाव रखना है, इंडिफरेंस, जड़वत बन जाओ वत। लेकिन इनके प्रति प्रतिशोध की भावना नहीं रखनी है। अगर ऐसा हो रहा है तो मन नियंत्रित हो रहा है, और मन नियंत्रित हो रहा है तो साधना आगे बढ़ रही है।